उत्तरा गांव में नाबालिग दुल्हन से शादी कर लाया दूल्हा, शादी के नाम पर हुआ युवक ठगी का शिकार। हरदोई के हरियावां थाना क्षेत्र के उत्तरा में एक लाख रुपए खर्च करके दिल्ली से शादी कर लाई गई नाबालिग दुल्हन पुलिस के साथ चली गई। शादी के नाम पर ठगी का शिकार हुआ युवक अब परेशान है और हाथ मल रहा है। उत्तरा निवासी पीड़ित युवक की शादी नहीं हो रही थी। उसकी उम्र 42 वर्ष हो चुकी थी। गांव के ही एक युवक ने उसकी शादी कराने की बात कही। ठगी के शिकार हुए युवक के मुताबिक शादी कराने वाले दिल्ली के एक एजेंट से फोन पर बात कराई गई। एजेंट ने उससे एक लाख रुपए खर्च कर शादी करने का आश्वासन दिया। उसने कहा कि आप एक लाख रुपए खर्च कीजिए, हम आपकी शादी करा देंगे। वह एजेंट के झांसे में आकर दिल्ली पहुंच गया। वहां पर एजेंट ने उससे एक लाख रुपए लेकर बंगाल की एक किशोरी से उसकी शादी करा दी। एक माह पूर्व वह शादी करके अपने घर आया हुआ था। किशोरी के साथ वह काफी खुश था। बताते चलें कि स्थानीय पुलिस के साथ बंगाल पुलिस उसके घर अचानक तभी पहुंची। नाबालिग के अगवा करने की जानकारी दी गई थी। बताया कि किशोरी के परिजनों ने बंगाल में अपहरण का मुकदमा लिखाया है। एजेंट के जरिए किशोरी की शादी करके यहां लाने की सूचना उन्हें मिली है। पूछताछ के बाद पुलिस नाबालिग दुल्हन को अपने साथ लेकर बंगाल चली गई। थाना अध्यक्ष अनिल कुमार सक्सेना ने बताया कि किशोरी के अपहरण की शिकायत पर बंगाल पुलिस आई थी। किशोरी को बरामद कर पुलिस उसे साथ ले गई है। किशोरी के बयान पर पुलिस ने आरोपी पर कार्रवाई अभी तक नहीं की है। वहीं पूरे मामले में ठगी का शिकार हुआ युवक परेशान है। उसका कहना है कि उसके साथ एक लाख रुपया लेकर ठगी की गई है।